मेरा लगता है शरद पवार जी सुप्रिया मैडम को भेजेगा गाजा में हमास के लिए लड़ने के लिए।
नमस्कार, मैं हूं अंशिता। देश के एक बहुत बड़े नेता, एक हिंदूवादी पार्टी के सांसद और प्रवक्ता ने भारतीय जनता पार्टी की तुलना हमास से की है। देश पर साढ़े नौ साल से राज कर रहे नरेंद्र मोदी की पार्टी को हमास की तरह बताना एक ऐसी बात है जिसने सबको हक्का बक्का कर दिया, लेकिन ये सच है। आगे ये भी बताएंगे कि उन्होंने क्या कहा, लेकिन पहले ये समझ लीजिए कि ऐसा क्यों कहा। तो उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उन्हें लगता है गाजा पट्टी पर फंसी हुई मोदी सरकार और भारतीय जनता पार्टी अब सीधे-सीधे बदतमीजी पर उतर आई है। मुसलमानों के खिलाफ नफरत के लिए बदनाम असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने सुप्रिया सुले के बारे में जो कहा है उस पर दुनिया की हर औरत, हर संवेदनशील आदमी, हर लोकतंत्र पसंद व्यक्ति शर्मिंदा महसूस कर रहा है। इस बेहयाई के लिए बड़ी हिम्मत की जरूरत होती है और इस हिम्मत के लिए आप भाजपा के लाल को बधाई भेज सकते हैं।
मेरा लगता है शरद पवार जी सुप्रिया मैडम को भेजेगा गाजा में हमास के लिए लड़ने के लिए।
मतलब शरद पवार ने फिलिस्तीन का समर्थन क्या कर दिया, पूरी बीजेपी उनके पीछे ही पड़ गई। केंद्रीय मंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक पवार पर निशाना साधने में जुट गए और असम के मुख्यमंत्री ने तो सारी हदें ही पार कर दी। उन्होंने तो पवार को घेरते हुए उनकी बेटी सुप्रिया सुले को भी लपेट लिया। वैसे हिमंता बिस्वा शर्मा तो हमेशा ही अपने उलझलूल बयानों के लिए सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन शरद पवार को घेरते हुए जब उन्होंने सुप्रिया सुले का जिक्र किया तो सुप्रिया ने भी असम सीएम को आड़े हाथ ले लिया। सुप्रिया ने कहा कि बीजेपी तो महिलाओं का अपमान करती ही है, हिमंता से उन्हें ऐसी उम्मीद नहीं थी। आखिर हिमंता पर सुप्रिया का गुस्सा क्यों फूट पड़ा, इसके लिए पूरे विवाद को समझना जरूरी है। ये विवाद शुरू हुआ फिलिस्तीन और इजरायल के बीच चल रहे संघर्ष को लेकर शरद पवार की टिप्पणी के बाद। पवार ने क्या कहा था ये आगे बताएंगे। पहले हिमंता का बयान जानिए कि कैसे वो सिर्फ मोदी के बयान को सही साबित करने के लिए इस हद तक चले गए कि एक महिला सांसद के आत्मसम्मान तक को रौंद डाला।
मेरा लगता है शरद पवार जी सुप्रिया मैडम को भेजेगा गाजा में हमास के लिए लड़ने के लिए।
अब हिमंता के इस बयान की ज्यादा चर्चा इसलिए भी हो रही है क्योंकि उन्होंने पवार के बयान पर पलटवार करते हुए उनकी बेटी सुप्रिया का जिक्र किया। अब एनसीपी हिमंता के बयान को महिला अपमान से जोड़ रही है। खुद सुप्रिया सुले ने उनके बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी, साथ ही खूब खरी खोटी भी सुना डाली। सुप्रिया ने कहा कि मुझे हिमंता बिस्वा शर्मा से ऐसी उम्मीद नहीं थी क्योंकि मेरा और उनका डीएनए एक ही है, कांग्रेस का।
Well, uh, you know, I'm surprised because Himanta Biswa Sarma ji has the same DNA as me. He's an original Congressy. So he and me share the same DNA. After going to the BJP, you know how disrespectful they are about women. So I'm not surprised, but I had hope from Himanta Biswa Sarma ji because he we share the same Congress DNA.
So I'm surprised how this change has happened towards women and the approach. It's probably going into BJP is little rubbing off on him, unfortunately, because I was always proud of him, because I felt कि अपना एक कांग्रेस डीएनए का आदमी बीजेपी में जाके मुख्यमंत्री बना है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। B, the BJP IT cell needs to understand and hear what Mr. Pawar has said. Please, my request to the entire BJP IT cell is to please hear carefully what Mr. Pawar has said. Hear his entire statement.
सुप्रिया सुले ही नहीं बल्कि शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने भी हिमंता बिस्वा को घेर लिया। उन्होंने बीजेपी की तुलना ही हमास से कर दी। सरमा के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने कहा कि जिस पार्टी से वो ताल्लुक रखते हैं वो हमास से कम नहीं है। ये केंद्रीय एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है और विपक्ष को तबाह कर रही है। पहले उन्हें पढ़ना चाहिए और इतिहास को समझना चाहिए। हिमंता बिस्वा शर्मा भाजपा का हिस्सा है और उन्हें पता होना चाहिए कि पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी का फिलिस्तीन इजराइल पर क्या स्टैंड था। मतलब हिमंता बिस्वा शर्मा अपने बयान के चक्कर में खुद ही फंस गए। उनके बयान के बाद महिलाओं के लिए उनकी सोच और मानसिकता पर सवाल उठ रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि जब भाजपा शरद पवार के बयान का सही जवाब नहीं खोज पाई तो सुप्रिया सुले के साथ बदसलूकी पर उतर आई। कहा जा रहा है कि इजराइल का आतंक जिस तरह से बढ़ रहा है उसमें मोदी फंस गए हैं। उन्होंने इजराइल का समर्थन करके मुसीबत मोल ले ली है, इसलिए बार-बार उनकी आलोचना हो रही है, क्योंकि इजराइल हमास को जवाब देने की आड़ में अब फिलिस्तीन की मासूम जनता को निशाना बना रहा है, गाजा पर कब्जा कर रहा है। इजराइल के हमलों से फिलिस्तीन में जो तबाही मची है वो किसी से छिपी नहीं है। वहां से सामने आ रही तस्वीरें, रोते बिलखते मासूम बच्चे, चीखती हुई औरतें, हर तरफ सिर्फ खौफ का मंजर है। हमला हमास ने किया था, लेकिन इजराइल जवाबी कार्रवाई की आड़ में गाजा पर कब्जे के अपने नापाक मंसूबों को पूरा करना चाहता है। इस कार्रवाई की हर कोई निंदा कर रहा है। जो लोग पहले इजराइल के साथ थे अब वो भी अपने स्टैंड में सुधार कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग अपनी गलती सुधारने के बजाय शरद पवार को घेर रहे हैं। उन्हें घेरने के लिए उनकी बेटी को निशाना बना रहे हैं। चलिए अब जानिए कि शरद पवार ने ऐसा क्या कहा था जिस पर बीजेपी वालों को इतनी मिर्ची लग गई। तो 15 अक्टूबर को मुंबई में एक जनसभा को संबोधित करते हुए एनसीपी मुखिया शरद पवार ने इजराइल फिलिस्तीन विवाद पर कहा था कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्रियों की भूमिका फिलिस्तीन की मदद करने की रही। जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी ने फिलिस्तीन की मदद की थी। पहली बार देश के प्रधानमंत्री ने इजराइल की भूमिका का समर्थन किया है। एनसीपी का स्टैंड साफ है कि हम उन लोगों के साथ खड़े हैं जिनकी जमीन है। शरद पवार के इस बयान ने भाजपा नेताओं को बेचैन कर दिया, क्योंकि वो ये तो जानते हैं कि इजराइल के खुले समर्थन ने विश्वगुरु की अच्छी खासी फजीहत करा दी है। इसलिए मोदी के बयान को सही साबित करने के लिए भाजपा ने पवार पर पलटवार शुरू कर दिया। बीजेपी के सभी दिग्गज पवार के पीछे पड़ गए।
कमाल तो ये हो गया कि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल तक पवार को राजनीति सिखाने लगे। उन्होंने ट्वीट किया, मुझे बहुत दुख होता है जब शरद पवार जैसे वरिष्ठ नेता इजराइल पर हुए आतंकवादी हमले पर भारत के रुख पर ऐसे बेतुके बयान देते हैं। आखिर पवार साहब भी तो उस सरकार का हिस्सा रह चुके हैं जिसने बाटला हाउस एनकाउंटर पर आंसू बहाए थे और भारत पर हुए आतंकी हमले के दौरान सो रही थी। वहीं महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि इजराइल फिलिस्तीन विवाद पर भारत ने कभी भी अपने रुख को नहीं बदला है। भारत ने किसी भी रूप में किसी के भी खिलाफ आतंकवाद का लगातार विरोध किया है। शरद पवार जी को भी आतंकवाद के खिलाफ ऐसी ही भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए। पीयूष गोयल और देवेंद्र फडणवीस की जितनी उम्र है उससे ज्यादा समय से शरद पवार राजनीति कर रहे हैं। 1964 में जब पीयूष गोयल पैदा हुए थे तब पवार महाराष्ट्र यूथ कांग्रेस के सेक्रेटरी थे और फडणवीस जब 1970 में पैदा हुए तब शरद पवार को विधायक बने हुए 3 साल गुजर चुके थे। अब ये लोग भी शरद पवार को सिखा रहे हैं कि उन्हें क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं। इन धुरंधरों को कभी हेमंता बिस्वा शर्मा जैसे साथियों को भी सिखाना चाहिए कि क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए। कम से कम मुख्यमंत्री से तो सभ्यता और तमीज से पेश आने की उम्मीद कर ही सकते हैं, और किसी के साथ नहीं तो कम से कम महिलाओं के लिए ही तमीज सीख लें। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19 India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।